hello friends, मैं प्रीति शर्मा। आज हम बनाएंगे kanha ji की peshwai pagdi। इसका मटेरियल आपकी स्क्रीन पर है। सबसे पहले मैंने ये चार इंच चौड़ा बुकरम का कपड़ा लिया है, इसको डबल फोल्ड करेंगे। इसकी लंबाई आप अपने kanha के हिसाब से लें। अब मैंने ये ग्रीन कलर का कॉटन का कपड़ा लिया है, इसको हम बुकरम से थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। ये मैंने ग्रीन कलर अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग लिया है। अब हम नेट लेंगे, इसको भी हम कॉटन वाले कपड़े के जितना ही कट कर लेंगे इस तरह से। अब हम बुकरम पर अच्छे से fevicol लगाएंगे, फिर इसको उलटकर कपड़े पे चिपका देंगे। अब हम इस तरह से कपड़े पे भी fevicol लगाएंगे अच्छे से और इनको भी फोल्ड करके चिपका देंगे इस तरह से। सेम अब नेट पर भी fevicol लगाकर इसको भी अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसीलिए ये रफ पेपर बिछाया था नीचे ताकि fevicol से आपका फर्श ख़राब ना हो। इस तरह से हम चिपका देंगे। अब यहाँ पर फिर से fevicol लगाएंगे और इसको डबल फोल्ड करके अच्छे से प्रेस करके चिपका देंगे इस तरह से। अब ये मैंने नेट लिया है जो लगभग दो इंच चौड़ा है। इसके अंदर हम ये ग्रीन कलर का कॉटन का कपड़ा एज ए अस्तर यूज़ करेंगे। इसको हमें इस तरह से, ये देखिए, इस तरह से फोल्ड करके चिपकाना है। इसे आप fevicol से, ग्लू गन से या फिर स्टिच भी कर सकते हैं। इसकी लंबाई मैंने अट्ठावन इंच लिया है। एक फ्रेंड्स, हमें ये ध्यान रखना है कि जो ये नीचे वाला ये जो कपड़ा होगा, जो हमने बुकरम डाल के बनाया है, इसका हमें आधा नेट लेना है। आई मीन, अगर ये एक इंच चौड़ा आपने लिया है, जैसे हमने ये एक इंच लिया था, तो इसको आधा इंच चौड़ा हमें रखना है। अब हम ये जो इसका बेस बनाया हुआ था इसको ग्लू गन से अच्छे से चिपका देंगे।
ये देखिए हमने पट्टी बना लिया है, मैंने इस पर स्टिच किया है। अब इसको हम चिपकाते हैं। इसमें हमें जहाँ पे कान्हा जी का फेस रहेगा वहाँ से इसको थोड़ा ऊपर रखना है और बैक साइड से इसको नीचे की साइड रखना है। इस तरह से ये पूरी जो हमने स्ट्रिप बनाया था उसकी लेयर बनानी है। मैं आपको फिर से बता रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ फेस की साइड से थोड़ा ऊपर रखना है और बैक साइड से नीचे रखना है। इस तरह से ये हम पूरा चिपका देंगे। इसको पूरा चिपकाने की ज़रूरत नहीं है, हर लेयर में fevicol लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको लास्ट में लगा लीजिए ताकि इसको आपको एडजस्ट भी करना पड़े, इसको ऊपर नीचे करना पड़े तो वो भी आप अच्छे से कर सकें। इस तरह से ये देखिए आप इसको ऊपर नीचे इस तरह से जहाँ से करना चाहिए वो कर पाएँ और लास्ट में इसको अच्छे से चिपका दें। ये देखिए अब मैं बुकरम पे थोड़ा सा fevicol लगा रही हूँ। उस पर जो leaf shape वाला स्टोन था वो चिपकाएंगे। उसके चारों ओर वाइट स्टोन वाला ये चेन लगा देंगे इस तरह से। ये देखिए ये जब सूख जाएगा तब हम ये कट कर लेंगे। ये जो भी एक्स्ट्रा स्टोन है उसको भी हम कट कर लेंगे। अब ये जो फेस की साइड से था वहाँ पर मैंने fevicol लगा दिया है। वहाँ पे मेरे पास ये ग्रीन और गोल्डन सॉरी वाइट स्टोन में ये जो चेन था उसका एक लाइन चिपकाएंगे इस तरह से। अब ये जो एक्स्ट्रा है वो हम कट कर लेंगे। इसी तरह हम एक और लाइन लगाएंगे इसकी। ये देखिए इस तरह से। अब हमने जो ये बनाया था स्टोन और चेन से उसको हम सेंटर में चिपका देंगे। अब इसकी साइड में देखिए ये मैंने fevicol लगा दिया है, उसके ऊपर भी हम ये stone chain था जो हमारे पास उसको चिपका देंगे इस तरह से। अब इसकी एक लेयर और बना देंगे। इसके पास में ही हम इस तरह से एक लेयर और बना देंगे इसकी।
सेम इसी तरह हम दूसरी साइड में भी चेन लगा लेंगे। अब ये देखिए इन दोनों के बीच में हमने fevicol लगा के रख लिया है। इस पर ये leaf shape वाला जो स्टोन है वो चिपका देंगे इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये peshwai pagdi बनकर तैयार है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment करके ज़रूर बताएं। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.